हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to RMPSU। तो आज हम बात करेंगे जो BEd LLB और BALLB के छात्र हैं उन वो अगर उनके किसी भी पेपर में बैक लग गई है, है ना, किसी भी एग्ज़ाम में अगर वो उनका बैक आ गया है, उनके मार्क्स कम हैं, तो वो सेकेंड ईयर में जाएंगे या नहीं जाएंगे, उसके बारे में है ये आज नोटिफिकेशन। तो वो सेकेंड ईयर में शिफ्ट हो जाएंगे, उसके लिए कुछ चीज़ें हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए ये जो नोटिस है इसको देखते हैं ओपन करके। तो गाइज़ ये है आपका जो नोटिस है वो। इसके बाद में यहाँ पर जैसा कि आप देखेंगे कि इन्होंने विचार विमर्श किया है और उसके बाद BEd LLB और BALLB जो हैं उनके अगर किसी भी छात्र छात्रा के बैक पेपर हैं बैक पेपर हैं और वो बैक पेपर देना चाहते हैं, ठीक है, बैक बैक पेपर देके आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो दूसरे वर्ष में, है ना, यानी सेकेंड ईयर में वो चले जाएंगे, उनको भेज दिया जाएगा। पर बस आपको क्या करना होगा, इनके बैक पेपर देने होंगे, ठीक है। लेकिन क्या है, यहाँ पर एक शर्त है कि आपके अगर फर्स्ट ईयर में बैक है, फर्स्ट ईयर में अगर बैक है, है ना, तो आप सेकेंड ईयर में तो शिफ्ट हो जाएंगे, आप सेकेंड ईयर में चले जाएंगे, लेकिन आपको सेकेंड ईयर में ही ये जो फर्स्ट ईयर वाली बैक है ना, ये क्लियर करनी पड़ेगी सेकेंड ईयर में ही, ठीक है। सेकेंड ईयर के एग्जाम के बाद में आप थर्ड ईयर में आएंगे ना, तो थर्ड ईयर में आप जब तक प्रमोट नहीं हो सकते हैं, जब तक नहीं जा सकते हैं, जब तक कि आपने आपके जो फर्स्ट ईयर में बैक पेपर हैं अगर वो आपने क्लियर नहीं किए हैं तो आप थर्ड ईयर में नहीं जाएंगे, ठीक है। इसीलिए जो भी आपके बैक पेपर हैं वो सेकेंड ईयर में ही कर लीजिए, क्योंकि आप ताकि थर्ड ईयर में चले जाएं, ठीक है। तो ये रूल है, अगर आप फर्स्ट ईयर में नहीं बैक को क्लियर कर पाए हैं, फर्स्ट ईयर की बैक को सेकेंड ईयर में नहीं अगर क्लियर कर पाए हैं, तो थर्ड ईयर में आप नहीं प्रमोट हो पाएंगे। पर हाँ ये है कि अगर आपके फर्स्ट ईयर में बैक है तो आप सेकेंड ईयर में अभी प्रमोट कर दिए हो, वो यूनिवर्सिटी ने बताया है। इसी नोटिफिकेशन को हम आगे तक अच्छे से पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर है ना, इन्होंने कुछ रूल्स लगाए हैं हर स्ट्रीम के लिए। जैसे यहाँ पर सबसे पहले BEd की बात करेंगे तो यहाँ पर BEd में अगर किसी के भी लिखित परीक्षा के दो प्रश्न पत्र में, यानी कि दो अगर सब्जेक्ट के अंदर उसके 40% अंक नहीं कर पाता है, ठीक है, 40% अंक उसके नहीं आ पा रहे हैं दो प्रश्न पत्र के अंदर, है ना, बाकियों के अंदर हैं लेकिन दो के अंदर अगर नहीं है, लेकिन उसके जो सारे के सारे पेपर हैं, उसके जो सारे सारे के सारे सब्जेक्ट हैं, अगर उसके उस सारे के सारे सब्जेक्ट में 45% से ज़्यादा हैं, दो में 40 से कम है और उसके बाद में जो बाकी सारे हैं अगर सबको मिला लो तो उसमें 45% से अधिक अगर अधिक हैं तो वो सेकेंड ईयर में चला जाएगा और उसको ये जो बैक पेपर हैं वो वो क्वालिफाई कर पाएगा, ठीक है। पुनः परीक्षा जो है, जो ये जो बैक पेपर हैं उनमें वो सम्मिलित हो पाएगा और उनको वो अच्छे से दे सकता है, ठीक है। ये तो हो गई एक शर्त कि अगर दो पेपर में तो 40% हैं, लेकिन बाकी अगर सब सब सारे के सारे सब्जेक्ट का देखा जाए तो 45% से अधिक हैं, तो वो पुनः परीक्षा दे सकता है। जो इनका सेकेंड पॉइंट है वो ये है कि अगर कोई भी परीक्षार्थी ऐसा है जिसके प्रत्येक प्रश्न पत्र में यानी कि सारे के सारे सब्जेक्ट के अंदर चालीस प्रतिशत अंक प्राप्त कर लेता है, ठीक है। पहला था चालीस प्रतिशत दो में नहीं कर पाता है, सेकंड है कि चालीस प्रतिशत हर एक जो लिखित परीक्षा है उसमें वो चालीस प्रतिशत अंक हर किसी प्रश्न पत्र में उसके आ गए हैं, लेकिन उसका जो समग्र औसत है वो पैंतालीस प्रतिशत नहीं है, ठीक है। चालीस प्रतिशत हर किसी पेपर में देखो तो है, लेकिन सबका मिला के पैंतालीस प्रतिशत नहीं है, तो उसको भी प्रोन्नत कर दिया जाएगा, वो भी सेकेंड ईयर में आ सकता है, लेकिन उसको कम से कम दो पेपर की पुनः परीक्षा देनी होगी, ठीक है, ताकि उसके पैंतालीस प्रतिशत बन जाए। तो ये है सेकंड पॉइंट। इसके बाद में हम नेक्स्ट पॉइंट पे बात करेंगे LLB पाठ्यक्रम के बारे में। अगर जो भी LLB में है तो यहाँ पर है, अगर किसी भी परीक्षार्थी की लिखित और प्रयोगात्मक परीक्षा में जो पूरे सारे के सारे सब्जेक्ट मिला के उसके न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंक से अधिक है, यानी चालीस परसेंट से अगर उसके अधिक आ गए हैं तो वो तीन प्रश्न पत्र में पुनः परीक्षा में सम्मिलित हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है उसके बाद की जो बीए LLB पाठ्यक्रम है उसमें अगर किसी भी परीक्षार्थी की लिखित या प्रयोगात्मक परीक्षा में जो पूरे के पूरे सब्जेक्ट हैं, समग्र औसत है वो चालीस प्रतिशत से अधिक है, तो वो दो प्रश्न परीक्षा जो प्रश्न पत्र में यानी दो सब्जेक्ट के पेपर में पुनः परीक्षा में सम्मिलित हो सकता है, ठीक है, री एग्जाम में वो सम्मिलित हो सकता है। इसके बाद में यहाँ पर ये जो निर्णय इन्होंने लिया है ये इक्कीस और बाईस के लिए ही मान्य है, ऐसा नहीं है आगे भी ये चलता रहेगा, आगे जो भी इनका रूल आएगा वो हम बताते रहेंगे, पर ये इन्होंने बोला है कि ये इक्कीस और बाईस तक ही है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर जो भी छात्र छात्रा बैक पेपर देना चाहते हैं उन्हें द्वितीय वर्ष में प्रोन्नत कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये था आप आज का नोटिफिकेशन। I hope आपको पसंद आया होगा वीडियो। अगर कोई भी इसमें प्रॉब्लम आ रही है आप मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको पर्सनली जाकर बता दूंगी कमेंट में ही। अगर आप BEd या फिर LLB या फिर BALLB से रिलेटेड हैं और आपको अगर इसमें से कुछ भी समझ नहीं आया है तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं वहीं पर ही आपको आंसर कर दूंगी, तो आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी ज़रूर कर लीजिएगा। लास्टली thank you, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।